नमस्कार प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी? मैं हूं योगेश और आप देख रहे हैं yogesh learning academy का यूट्यूब channel. yogesh learning academy के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है दोस्तों। प्यारे दोस्तों, हम बात कर रहे हैं मैथ्स में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। चैप्टर का नाम है mixture एंड ALLIGATION और आज दोस्तों ये क्लास होने वाली है क्लास थर्ड, यानी पार्ट नंबर थर्ड। तो दोस्तों आज ये रहेगा पार्ट थर्ड और हम बात करेंगे बेहतरीन से क्वेश्चंस के बारे में। क्वेश्चंस आपको सामने स्क्रीन पर नजर आएंगे। तैयारी हमारी चल रही है मैथ्स की एसएससी, डीपी अर्थात दिल्ली police, railway, army, navy, air force इत्यादि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जिसमें मैथ्स पूछी जाती है, सबके लिए ही बहुत ही बेहतरीन और शानदार ये वीडियो रहने वाली है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन के बारे में। पहला क्वेश्चन देख लीजिए आपकी स्क्रीन पर है। तो दोस्तों पहले क्वेश्चन में देखिए क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन में लिखा हुआ है दो बर्तनों में दूध और पानी का अनुपात एक अनुपात दो और दो अनुपात तीन है। हमारे पास दो बर्तन हैं, उनमें दूध और पानी का अनुपात पहले बर्तन में एक अनुपात दो जबकि दूसरे में दो अनुपात तीन है। अगर इन दोनों को एक रेशियो एक के अनुपात में मिला दिया जाए, एक रेशियो एक के अनुपात में मिला दिया जाए, तो आपको बताना है नया जो हमारे पास मिश्रण, मिश्रण होगा, अर्थात नया जो mixture होगा दूध का और पानी का, वो किस रेशियो में आएगा। ऑप्शन आपके सामने आपको नजर आ रहे हैं, चार ऑप्शन यहां पर क्वेश्चन में दिए गए हैं। कैसे करेंगे दोस्तों क्वेश्चन? क्वेश्चन करने का तरीका मैं आपको बताता हूं। देखिए सपोज करें ये आपके पास एक पहला बर्तन है और इसमें दूध और पानी का जो रेशियो है वो कितना कितना है। देखिए मिल्क और वाटर, इन दोनों का रेशियो दिया हुआ है, आप कहेंगे एक अनुपात दो, वन रेशियो टू दिया हुआ है। जबकि दूसरा जो बर्तन है, दूसरे बर्तन के अंदर यही रेशियो दिया गया है दो और तीन, मिल्क का और वाटर का। आपको इन दोनों को एक रेशियो एक के रेशियो में मिलाना है। एक अनुपात एक का मतलब जितना लेना है आपको इससे उतना लेना है इससे, यानी समान मात्रा में दोनों को मिला करके एक नया मिश्रण आपको तैयार करना है। उसमें आपका अनुपात क्या रहेगा, कैसे करोगे दोस्तों? आपको पहले क्या करना है, इन दोनों को, दोनों बर्तनों में जो भी, जो भी मात्रा है दूध की पानी की जो भी है उसको इक्वल करना है। कैसे करोगे? देखिए इधर तीन है, अगर देखा जाए तो यूनिट अगर हम इनको जोड़ लें तो तीन यूनिट है और यहां पर पांच यूनिट है। अगर मैं इसमें दोस्तों पांच से मल्टीप्लाई कर लूं और इसमें मैं तीन से मल्टीप्लाई कर लूं तो ये मेरे पास हो जाएगा पांच तिया पंद्रह, यानी पंद्रह यूनिट, जबकि ये भी मेरे पास हो जाएगा पांच तिया पंद्रह यूनिट। अब ये दोनों यूनिट बराबर हो गई, तो अगर मैंने पांच से मल्टीप्लाई करी है तो पांच से मल्टीप्लाई एक में भी होगी, यानी मिल्क में भी होगी, तो ये मेरे पास आ जाएगा पांच और ये आ जाएगा आपके पास पांच दूनी दस। जबकि दूसरे बर्तन की बात करें तो यहां तीन से मल्टीप्लाई करी है तो दूध कितना हो जाएगा छह और ये हो जाएगा तीन तिया नौ।
तो दोस्तों आपने देखा अब हमारे पास दोनों की दोनों की जो मात्रा है वो बिल्कुल बराबर है। चाहे तो आप जोड़ के देख लीजिए, दस और पांच पंद्रह हो जाते हैं और नौ और छह भी आपके पास पंद्रह रहेंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने देखा कि दोनों बराबर हो गए। अब मुझे इन्हें एक रेशियो एक के रेशियो मिलाना है, अर्थात मेरे पास पांच और छह ग्यारह तो नए बर्तन के अंदर रहेगा दूध, जबकि दस और नौ उन्नीस रहेगा इसमें मेरे पास पानी। तो उम्मीद करता हूं ये बात आपके समझ में जरूर आई होगी और इस प्रकार से हमारे क्वेश्चन का बिल्कुल सटीक आंसर बनने वाला है option number A. Option number A जो है वो इसका बिल्कुल एक्यूरेट सटीक आंसर है। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपको जरूर समझ में आया होगा। अब बात करूंगा नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, अगला क्वेश्चन भी देख लेना। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरे के बारे में। क्वेश्चन नंबर सेकंड देख लीजिए क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड में लिखा हुआ है चार समान धारिता वाले बर्तन, चार समान धारिता वाले बर्तन बर्तन स्प्रिट और पानी से भरे हुए हैं। चार बर्तन हैं और चारों के चारों किससे भरे हुए हैं? स्प्रिट से और पानी से। ठीक है, चारों बर्तनों में स्प्रिट की जो सांद्रता है वो साठ percent, seventy percent, seventy five percent और एट्टी परसेंट है। यदि सभी बर्तनों को एक साथ मिला करके एक नया मिश्रण तैयार कर, कर दिया जाए तो आपको बताना है स्प्रिट तथा पानी का नया अनुपात क्या हो जाएगा। यहां से दोस्तों कैसे आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो। पहले आपके पास दो बर्तन थे, इस बार आपके पास चार बर्तन हैं और यहां पर आपके पास स्प्रिट है और साथ साथ अल्कोहल है, दो चीजों का मिश्रण है। पहले मिश्रण की बात करें या पहले बर्तन की बात करें तो वहां पर सत्तर परसेंट जो है स्प्रिट है, सॉरी सिक्सटी परसेंट स्प्रिट है। सिक्सटी परसेंट का अर्थ क्या हो जाता है? देखिए साठ परसेंट, साठ परसेंट का मतलब हो जाता है सात, साठ बटे सौ, यानी तीन बटे पांच, यानी कि तीन तो रहेगा स्प्रिट और आपके पास दो रहेगा यहां पर अल्कोहल। इतनी बात आपके समझ में जरूर आई होगी। दूसरे की बात करें तो दूसरे में दिया हुआ है सत्तर परसेंट यहां पर स्प्रिट रहेगा। सत्तर परसेंट का मतलब सात बटे दस, यानी सात रहेगा यहां पर स्प्रिट और तीन रहेगा अल्कोहल। तीसरे बर्तन की बात करें तो सेवेंटी फाइव परसेंट, पच्चीस सॉरी पिचहत्तर बटे सौ, पिचहत्तर बटे सौ का मतलब सीधा सीधा कितना हो जाता है तीन बटे चार, यानी तीन रहेगा यहां पर स्प्रिट और एक रहेगा उसके अंदर अल्कोहल। चौथे बर्तन की बात करें तो इसके अंदर अस्सी परसेंट स्प्रिट है। अस्सी परसेंट का मतलब हो जाता है, अस्सी परसेंट का मतलब सीधा सीधा हो जाता है चार बटे पांच, यानी चार रहेगा आपके पास स्प्रिट और एक रहेगा उसके अंदर अल्कोहल। ये हमारे पास आ गया चारों चारों बर्तनों का हिसाब किताब। अब मुझे इन सबको मिला करके सेम रेशियो मिलाना है और सेम रेशियो मिला करके मुझे एक नया मिश्रण तैयार करना है। कैसे करूंगा? सबसे पहले तो इनकी जो हमारे पास यूनिट है वो इक्वल होनी चाहिए। आप देख लीजिए ये कितना है पांच, तो ये पांच यूनिट है। इसकी बात करें तो ये हमारे पास है दस यूनिट, इसकी बात करें तो ये हमारे पास है चार यूनिट, और जबकि इसकी बात करूँ तो चार और एक पाँच यूनिट। ये सबको बराबर करना पड़ेगा। इसके लिए मुझे इन सबका लेना पड़ेगा एलसीएम। एलसीएम कौन सा नंबर आएगा? आप यहाँ से देख पा रहे हो बीस यहाँ पर एलसीएम आ जाएगा, क्योंकि चार के पहाड़े में भी बीस आता है, पाँच के पहाड़े में भी और दस के पहाड़े में भी और पाँच के पहाड़े में बीस आता है। कितनी बार आता है ये देख लीजिए। देखिए पाँच के टेबल में अगर मैं पाँच से चार की मल्टीप्लाई करता हूं तो मेरे पास बीस बन जाएगा। यहां दोस्तों अगर मैं दो से मल्टीप्लाई करता हूं तो मेरे पास बीस बन जाएगा। यहां दोस्तों मैं अगर पांच से मल्टीप्लाई करता हूं तो ट्वेंटी मेरे पास बन जाएगा, और पांच में फिर से मैं चार से मल्टीप्लाई करूं तो ट्वेंटी मेरे पास बन जाएगा। अब आप देखोगे यहां पर जो है इनकी सबकी क्वांटिटी बिल्कुल इक्वल हो चुकी है। ये भी ट्वेंटी, ये भी ट्वेंटी, ये भी ट्वेंटी और ये भी ट्वेंटी हो चुका है। अब आप क्या करेंगे, जो चार की मल्टीप्लाई आपने पांच में करी है वो चार की मल्टीप्लाई आपको स्पिरिट में भी करनी पड़ेगी और अल्कोहल में भी करनी पड़ेगी, जिससे कि आपके पास ये कितना आ जाएगा, तीन चौके बारह, और ये हो जाएगा चार दूनी आठ। यानी मैं इसको लिख सकता हूं, यहां पे लिखते हैं अलग से, इसको साफ कर सकते हैं हम यहां से भाई, इसको साफ करके हम यहां पर लिख लेते हैं। देखिए ये नया मिश्रण हमारे पास रहेगा फर्स्ट वाले बर्तन का, तो आप कहेंगे यहां पर पहले वाले बर्तन में कितना रहेगा स्पिरिट, आप कहेंगे बारह रेशियो आठ। दूसरे की बात करें तो आप देख लीजिए दो से मल्टीप्लाई करी है ये सात दूनी चौदह, और ये मेरे पास रहेगा तीन दूनी छह। बात आपकी जरूर समझ में आ रही होगी। इसके बाद दोस्तों इसमें मैंने पांच, पांच से मल्टीप्लाई करी है तो ये कितना हो जाएगा, पांच तिया पंद्रह, और ये रहेगा पांच एकम पांच। और चौथे की अगर बात करें तो यहां चार से मल्टीप्लाई करिए, चार चौक सोलह, और दोस्तों ये रहेगा मेरे पास चार। आप अगर देखेंगे तो सबकी क्वांटिटी बिल्कुल इक्वल है, ये भी बीस है, ये भी बीस है, ये भी बीस है और ये भी बीस है, दोनों जोड़ करके। अब मुझे नया मिश्रण तैयार करना है तो बस कुछ नहीं करना है, स्पिरिट में स्पिरिट को जोड़ते चले जाना है। कैसे जोड़ेंगे देखिए, दो और चार छह और पांच, छह और पांच ग्यारह और छह सत्रह का सात, आपके पास अभी भी एक बचा हुआ है, एक और एक दो और एक तीन और एक चार और एक पांच, यानी फिफ्टी सेवन बचेगा यहां पर। अब दोस्तों इधर भी सेम टू सेम यही काम आप करोगे, आठ और तीन चौदह, चौदह और पांच उन्नीस, उन्नीस और चार आपके पास आ जाएगा तेईस, यानी आपके पास जो नया रेशियो बनने वाला है वो सत्तावन रेशियो तेईस रहेगा, जो कि आपके क्वेश्चन का बिल्कुल सटीक आंसर रहने वाला है। ऑप्शन नंबर सी जो है वो इसका बिल्कुल एक्यूरेट है, बिल्कुल सही आंसर है। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपको जरूर समझ में आया है। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही है, वीडियो को लाइक जरूर कर दें, और जिन भाइयों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब प्लीज जरूर कर दें, ताकि बेहतरीन इस प्रकार की जो वीडियोस हैं वो आपके लगातार आप, आप तक पहुंचती रहे, आपको मिलती रहे, उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन देख लीजिए क्या कहता है। क्वेश्चन में लिखा हुआ है दो बर्तन ए और बी में, दो बर्तन है हमारे पास ए और बी, इनमें दूध और पानी का अनुपात है। पहले वाले में चार अनुपात पांच और दूसरे वाले में पांच अनुपात एक, यानी फाइव रेशियो वन है। इस अनुपात में है तो हमारे पास दो बर्तन है ए और बी, ए और बी, मिल्क और वाटर जो है दोनों में ही इनमें है मिल्क और वाटर, और पहले वाले का जो रेशियो है वो है चार रेशियो पांच, यानी चार दूध और पांच पानी है। जबकि दूसरे वाले की बात करें तो दूसरे वाले में पांच रेशियो वन का रेशियो है, यानी पांच तो दूध है और इसमें एक भाग किस चीज का है, पानी का है। आपको क्या करना है, इन दोनों को मिलाकर के एक नया मिश्रण तैयार करना है जिसमें दूध और पानी का जो नया अनुपात रहेगा वो अनुपात रहना चाहिए पांच अनुपात दो। क्या करेंगे उसके लिए, सबसे पहले भाई इन दोनों की जो मात्रा है ना वो समान होनी चाहिए दोनों बर्तनों में, दूध और पानी की मात्रा समान होनी चाहिए। यहां पर नहीं है बराबर, देखिए चार और पांच टोटल मिलाकर के नौ यूनिट है भी ये टोटल मिलाकर के कितनी है, नौ यूनिट, जबकि ये कितनी यूनिट है आप कहेंगे छह, पांच और एक छह, तो ये बराबर तो नहीं है। बराबर करने के लिए मैं ऐसा करता हूं, इसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं हम दो से और इसे मल्टीप्लाई कर देते हैं तीन से। अब ये कितना हो गया, नौ दूनी अट्ठारह और छह तीन अट्ठारह। इतनी बात आपके समझ में आ जानी चाहिए। दूसरी बात दोस्तों, इन्होंने कहा है कि आपके पास जो नया रेशियो आना चाहिए वो पांच रेशियो दो का रहना चाहिए। तो पांच रेशियो दो करने के लिए मैं यहां पांच से मल्टीप्लाई कर देता हूं पहले वाले में और दूसरे वाले में दो से मल्टीप्लाई कर देता हूं। क्या होगा ऐसा करने से, देख लीजिए ये आपके पास कितना आ गया। अगर आप देखेंगे तो आपने एक्स्ट्रा किससे मल्टीप्लाई करी है टोटल दस से, और नीचे आपने किससे मल्टीप्लाई करी है टोटल सिक्स से। तो दस से मल्टीप्लाई इसमें भी करनी पड़ेगी मेरे को, तो कितना हो जाएगा, ये मेरे पास आ जाएगा दस की गुणा चार में करने से चालीस, जबकि यहां मैं अगर दस की गुणा पांच में करता हूं तो ये आ जाएगा मेरे पास पचास, ये आ जाएगा मेरे पास पचास। दूसरे की बात करें तो इसमें छह, छह से यानी सिक्स से मल्टीप्लाई करेगी, करनी पड़ेगी पांच में, तो ये मेरे पास आ जाएगा पांच छह तीस, थर्टी। और जबकि बात करें दूसरे वाले की तो यहां पर छह से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये रहेगा छह। देख लीजिए दोस्तों टोटल मिलाकर के ये मेरे पास आ जाएगा सत्तर और ये मेरे पास रहेगा छप्पन यानी फिफ्टी सिक्स। अगर मैं यहां दोस्तों चौदह का टेबल पढ़ता हूं, देखिए चौदह पंजे सत्तर और चौदह चौक छप्पन, यानी मेरे पास जो नया रेशियो बन करके आ जाएगा वो आएगा फाइव रेशियो फोर, यानी मुझे इन दोनों को पांच रेशियो चार के अनुपात में मिलाना पड़ेगा, जिससे कि नया मिश्रण जो तैयार होगा वो पांच अनुपात दो के अनुपात में तैयार मेरे पास हो जाएगा। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपको जरूर समझ में आया होगा। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, बढ़िया क्वेश्चन था। इसी प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। तो चलिए दोस्तों देख लीजिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगले क्वेश्चन में लिखा हुआ है दस लीटर के तीन बर्तन हैं। दस लीटर के तीन बर्तन का मतलब हो गया तीनों बर्तन दस दस लीटर के हैं। आगे कह रहा है जिनमें दूध और पानी का अनुपात दो अनुपात एक, पहले वाले में दूध और पानी का अनुपात दो अनुपात एक, ये मिल्क हो गया, ये वाटर हो गया आपके पास दो अनुपात एक, जबकि दूसरे में तीन अनुपात एक, और तीसरे वाले बर्तन में यह रेशियो हो गया तीन रेशियो दो, यानी तीन अनुपात दो। आपको बताना है तीनों को मिला करके एक नया तैयार करना है आपको MIXTURE, तो उसमें दूध और पानी का जो अनुपात होगा वो क्या होगा। दोस्तों आप देख लीजिए तीनों ही बर्तन 10-10 लीटर के हैं, इसका मतलब इनके अंदर बराबर बराबर जो है वो क्वांटिटी आ सकती है दूध की, यानी बराबर बराबर लीटर में जो है दूध इसमें इनमें सब में आ सकता है, 10-10 लीटर सब में दूध आ सकता है। लेकिन अभी दूध की मात्रा यहां पर इक्वल नहीं है, तो मैं ऐसा करता हूं दूध की मात्रा को पहले इक्वल कर लेता हूं। कैसे करेंगे? दूध और पानी की मात्रा को, यानी MIXTURE की मात्रा को मैं इक्वल कर लेता हूं। तो यहां मेरे पास तीन यूनिट है, यहां मेरे पास चार यूनिट है और यहां मेरे पास टोटल पांच यूनिट है। इनको इक्वल करने के लिए कैसा करें, तीनों का एलसीएम देख लीजिए, तीन चार और पांच, तीन चार और पांच का एलसीएम आता है भैया आपके पास सिक्सटी, इससे नीचे तो कुछ आता नहीं है, सिक्सटी। इन तीनों का एलसीएम साठ है, तो मैं दोस्तों इस तीन का साठ कैसे बना सकता हूं? तीन का साठ बनाने के लिए मुझे इसमें बीस से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, तब जाकर के ये सिक्सटी बनेगा। चार का मैं सिक्सटी कैसे बना सकता हूं अगर मैं इसमें पंद्रह चौक साठ यानी पंद्रह से मल्टीप्लाई कर दूं, जबकि पांच का मैं बारह पंजे साठ यानी बारह से मल्टीप्लाई कर दूं, तो ये मेरे पास जो तीनों हैं वो साठ साठ हो जाएंगे, यानी मात्रा बिल्कुल बराबर बराबर हो जाएगी, इक्वल इक्वल हो जाएगी। अब दोस्तों अगर मैंने बीस से मल्टीप्लाई इसमें करी है तो बीस से मल्टीप्लाई मुझे यहां भी करनी पड़ेगी। तो आप देखेंगे जैसे मैं बीस से मल्टीप्लाई करता हूं तो ये हो जाएगा बीस दूनी चालीस, पंद्रह से मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो पंद्रह तिया पैंतालीस, और बारह की मल्टीप्लाई तीन में करेंगे तो बारह तिया छत्तीस। जबकि इस तरफ की बात करें तो मेरे, मेरे पास यहां रहेगा बीस, पंद्रह की मल्टीप्लाई करेंगे तो ये भी पंद्रह रहेगा और बारह दूनी हो जाएंगे चौबीस। अब मुझे इन सबको अलग अलग करना देखना है, चेक करके देखना क्या बनता है। जोड़ लेते हैं दूध को दूध में और पानी को पानी में, तो पांच और छह ग्यारह का एक हासिल, चार चार आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह और एक बारह, एक सौ इक्कीस। जबकि इसकी बात करें तो ये कितना आएगा, चार और पांच नौ, दो और दो चार और एक पांच, यानी कि फिफ्टी नाइन। और ये कटता तो है नहीं, तो इसका मतलब option number, option number C जो है वो इसका बिल्कुल एक्यूरेट आंसर रहने वाला है। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपको जरूर समझ में आया होगा। क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, क्वेश्चन का लेवल बहुत ज्यादा हार्ड नहीं है, लेकिन धीरे धीरे करके हम क्वेश्चन हार्ड क्वेश्चन की तरफ भी बढ़ेंगे और ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में बने हुए हैं, इसीलिए इन क्वेश्चन को कराया जा रहा है। तो उम्मीद करता हूं आप सभी जो है बड़ी ही बेहतरीन तरीके से पढ़ रहे हो, बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हो, पूरी शिद्दत के साथ आप पढ़ रहे हो और इस बार जो है सिलेक्शन लेकर के ही मानोगे। तो उसी धारणा से, उसी अवधारणा से, उसी भाव से हम सब जो है वो बिल्कुल मेहनत करने पर लगे हुए हैं। तो चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में दोस्तों। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन देख लीजिए क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर पांच रहेगा। क्वेश्चन नंबर पांच में लिखा हुआ है दो बर्तनों में दूध और पानी का अनुपात सात अनुपात पांच और सात अनुपात नौ है। सात अनुपात पांच और सात अनुपात नौ है, दूध और पानी दोनों का मिश्रण। तो आप देख लीजिए भाई, पहले में है सात और पांच, दूसरे में है सात और नौ, आपको इन दोनों को एक अनुपात एक के अनुपात में मिलाना है, यानी कि दोनों की क्वांटिटी बिल्कुल बराबर करनी पड़ेगी। और उसके बाद आपको बताना है नया अनुपात क्या होगा। बहुत इजी क्वेश्चन है, कैसे कर पाएंगे आप जानते हो। इधर हो गए सात और पांच बारह, और इधर मेरे पास है टोटल सात और नौ सोलह। अब दोस्तों मैं देखना चाहता हूं कि मेरे को इनको कैसे बराबर करना है। अगर मैं छोटा कर देता हूं, देखिए इसको छोटा कर लेते हैं, चार से कैंसिल करता हूं तो चार तिया बारह और चार चौके सोलह, यानी ये मेरे पास तीन और चार आ जाएगा। अब दोस्तों मैं इनको बराबर करने के लिए इसमें चार से मल्टीप्लाई कर देता हूं और इसमें कर देता हूं तीन से। ऐसा करने से ये मेरे पास कितना हो जाएगा बारह, और ये भी कितना हो जाएगा बारह, यानी इनकी क्वांटिटी बिल्कुल बराबर हो जाएगी। अब दोस्तों मैंने इसमें चार से मल्टीप्लाई करी तो चार से मल्टीप्लाई मुझे यहां भी करनी पड़ेगी, चार सत्ते अट्ठाईस, जबकि चार से मल्टीप्लाई मुझे पांच भी करनी पड़ेगी तो चार पंजे हो गया बीस। इसी प्रकार से तीन से मल्टीप्लाई सात में करूंगा, तीन सत्ते इक्कीस, और तीन की मल्टीप्लाई मुझे करनी पड़ेगी नौ में, तीन नौ तीन सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन। नया रेशियो देख लीजिए दोस्तों कितना आएगा, एक और आठ नौ रहेगा आपके पास, दो और दो चार, यानी उनचास, फोर्टी नाइन। जबकि इधर की बात कर ले तो ये आपके पास रहेगा फोर्टी सेवन। इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल इस क्वेश्चन का एक्यूरेट आंसर है। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपको जरूर समझ में आया होगा और क्वेश्चन आपको पसंद जरूर आ रहे होंगे। तो चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन देख लीजिए दोस्तों क्या कहता है। अगले क्वेश्चन में लिखा हुआ है दो किलोग्राम धातु में, दो किलोग्राम धातु में वन बाय थ्री, एक बटा तीन जिंक शेष तांबा है। एक बटा तीन तो जिंक है और बाकी क्या है, तांबा है। और दूसरी तरफ वो कह रहा है तीन किलो धातु में इसको मिला दिया गया है, जिसमें कि एक बटा चार जिंक है और शेष तांबा है। इस प्रकार से दोनों को मिला दिया जाता है। नए मिश्रण में, जो नया मिश्रण बनेगा उसमें जिंक और तांबे का mixture क्या रहेगा ये आपको बताना है, क्या अनुपात रहेगा। तो इस बार आपके पास क्या क्या है, जिंक है और तांबा है। ये जिंक हो गया और ये आपके पास कॉपर हो गया, जिंक हो गया और आपके पास ये कॉपर हो गया। इतनी बात मैं उम्मीद करता हूं आपके समझ बात जरूर आई, आई होगी। चलिए ये कॉपर हो गया, वरना ये कार्बन कहलाता फिर, है ना। चलिए अब आगे बात करें तो आप दोस्तों जानते हो, देखो क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, दो किलोग्राम धातु है, मात, इसकी मात्रा कितनी है, दो किलोग्राम। जबकि बात कर रहा है एक बटा तीन जिंक है। एक बटा तीन जिंक का मतलब ये होगा कि एक तो है जिंक, तो बाकी इतना बचा दो, दो रहेगा उसके अंदर कॉपर। टोटल तीन है ना, एक बटा तीन का मतलब क्या हो जाता है कि एक तो उसके अंदर रहेगा जिंक और बाकी यानी दो बचे हैं, दो क्या रहेगा, कॉपर। दूसरे बर्तन की बात करें तो इसके अंदर एक अनुपात चार या एक बटा चार का अनुपात है, यानी कि एक तो रहेगा इसके अंदर भी जिंक और बाकी तीन क्या रहेगा इसके अंदर, कॉपर रहेगा। अब दोस्तों आप देख लीजिए क्या ये यूनिट इक्वल है, दोनों की यूनिट इक्वल कर लीजिए, दो और एक तीन, इधर कितना है तीन और एक चार, तो ये इक्वल तो नहीं है। पहले इनको इक्वल बना लीजिए। इक्वल बनाने के लिए इसमें मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी चार से और इसे मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी तीन से।
अब ये बारह बारह यूनिट हो गई, लेकिन मेरे पास पहले वाले प्रकार की, जो पहले वाला मेरे पास mixture है उसका जो मात्रा है वो है दो के जी, टू के जी, और जबकि दूसरे वाला है तीन के जी। तो इसका मतलब मुझे यहां पर दो से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, और जबकि यहां पर मुझे मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी तीन से। ऐसा करने से होगा क्या? ऐसा करने से यह होगा कि मेरे पास नया जो अनुपात आ जाएगा वो उसी रेशियो में आ जाएगा। देखिए बारह से बारह कट गया, दो रेशियो तीन, यानी कि जो मेरे पास नया रेशियो बनेगा वो बिल्कुल एक्यूरेट बनने वाला है। यानी कि जिसके अंदर दो किलो क्या रहेगी, पहले वाले पहले वाला जो आपके पास mixture है वो, और दूसरे की बात करें तो तीन किलो रहेगा दूसरे वाले का। अब दोस्तों यहां से आप क्या करोगे, यहां से भाई आपको देखना है, आपने ओवरऑल यहां पर मल्टीप्लाई करी है आठ से, और नीचे वाले में ओवरऑल मल्टीप्लाई करी है आपने नौ से। तो आठ से मल्टीप्लाई मुझे यहां भी करनी पड़ेगी, ये मेरे पास आठ से मल्टीप्लाई कर दी, और आठ से मल्टीप्लाई मुझे दो में भी करनी पड़ेगी। इसके बाद मैं नौ से मल्टीप्लाई अगर मैं एक में करूंगा, देखो यहां भी मुझे नौ, एक से नौ से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, और नौ से मल्टीप्लाई मुझे इस तीन में भी करनी पड़ेगी। नया जो रेशियो मेरे पास बनकर के आएगा वो कितना आएगा, देखिए ये आठ, ये मेरे पास नौ, ये मेरे पास हो गया सोलह, और नौ तिया हो गया मेरे पास सत्ताईस। आपने देखा जो मेरे पास जिंक है वो तो है सत्रह, सेवनटीन, और जबकि बात करूं कॉपर की तो कॉपर मेरे पास हो गया फोर्टी थ्री, यानी नया जो रेशियो यहां से बनकर के आ रहा है वो आ रहा है सेवनटीन रेशियो फोर्टी थ्री। और ये दोस्तों हमारे क्वेश्चन का बिल्कुल सटीक आंसर है, option number C. Option number C जो है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सटीक आंसर रहने वाला है। उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन भी आपके समझ में जरूर आया होगा। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन देख लीजिए क्या कहता है भाई। अगला क्वेश्चन देख लीजिए दोस्तों क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है। क्वेश्चन में लिखा हुआ है सोने और कॉपर की दो मिश्र धातुएं, सोने और कॉपर की दो मिश्र धातुएं। फिर से इस बार सोना और कॉपर है भाई। सोना यानी कि आपके पास हो गया एयू, और जबकि कॉपर की बात करें तो ये हो गया आपके पास सीयू। कह रहा है इन दोनों की जो मात्राएं हैं पहले वाले में, पहले वाले में पांच अनुपात तीन, पांच अनुपात तीन, और जबकि दूसरा कोई mixture, mixture है उसके अंदर ये पांच अनुपात ग्यारह है, फाइव रेशियो इलेवन। चलिए अब क्या करना है, इन दोनों को समान मात्रा में मिला करके, पहले वाले mixture से भी समान मात्रा लेनी है दोनों की, और दूसरे से भी समान मात्रा में लेकर के एक नया mixture तैयार करना है, और आपको बताना है उसमें सोने और कॉपर का रेशियो क्या होना है। तो क्वेश्चन सेम टू सेम है जैसा हमने पीछे करा है। कैसे करेंगे देख लीजिए। यहां पर अगर टोटल यूनिट की बात करें तो टोटल यूनिट अपने पास हो रही है आठ, जबकि यहां टोटल यूनिट कितनी है आप कहेंगे ग्यारह और पांच सोलह। तो इन दोनों को इक्वल करना पड़ेगा मुझे। इक्वल करने के लिए सीधा सा काम है, इसमें मल्टीप्लाई कर देता हूं दो से। दो से मल्टीप्लाई करने से ये मेरे पास सोलह हो गया, ये भी मेरे पास सिक्सटीन रहेगा। अब दोस्तों इसके बाद मुझे इन दोनों का रेशियो बिल्कुल समान रखना है, तो इसलिए दोस्तों किसी और चीज से एक्स्ट्रा मल्टीप्लाई करने की आवश्यकता नहीं है। बस इस दो से मल्टीप्लाई पूरे में कर दो यहां पर ऊपर वाले में, क्योंकि आठ में मल्टीप्लाई करी, पूरी यूनिट में मल्टीप्लाई करी है, तो मुझे इंडिविजुअल यहां पर सोने में भी मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी और साथ साथ मुझे मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी कॉपर में भी। तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास पांच दूनी दस, और जबकि मैं दो से मल्टीप्लाई करूंगा तीन में तो तीन दूनी हो जाएंगे मेरे पास छह।
और जो हमारे पास दूसरे टाइप का जो मिश्रण था उसमें देख लीजिए पांच रेशियो ग्यारह। दोनों को अगर मैं जोड़ता हूं, सोने में यानी गोल्ड मेरे को गोल्ड जोड़ना है, और जबकि बात करें कॉपर में तो मैं कॉपर वाला ही जोड़ूंगा। दस और पांच पंद्रह, फिफ्टीन, और यहां देख लीजिए ये मेरे पास रहेगा सेवनटीन, यानी पंद्रह रेशियो सत्रह, पंद्रह रेशियो सत्रह। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल सटीक आंसर रहने वाला है, ऑप्शन नंबर सी। तो ये क्वेश्चन भी बेहद आसान, बेहद शानदार क्वेश्चन था। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे इसी के साथ। अगला क्वेश्चन क्या कहता है दोस्तों, देख लीजिए। क्वेश्चन में लिखा हुआ है दो बर्तनों में पानी और शराब का अनुपात। दो बर्तन है अपने पास जिसमें पानी और शराब का अनुपात दो अनुपात तीन और चार अनुपात पांच है। दो अनुपात तीन और चार अनुपात पांच है। दो अनुपात तीन और चार अनुपात पांच है। इन्हें किस अनुपात में मिलाया जाए, इन्हें किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि नए मिश्रण में पानी और शराब का जो अनुपात रहे वो पांच रेशियो सेवन रहे, पांच रेशियो सेवन रहे। ये क्वेश्चन जितने क्वेश्चन हमने अभी तक करे हैं उनसे अलग क्यों है? अब तक वो दोस्तों हमें अनुपात दे रहा था, वो कह रहा था कि इनको जो है वो इस अनुपात में मिलाएं। अब वो कह रहा है कि इनको किस अनुपात में मिलाएं। यहां पर दोस्तों आप क्वेश्चन को करेंगे ALLIGATION से। ALLIGATION से कैसे करेंगे, देखिए बहुत ही शानदार सा और बहुत ही आसान सा तरीका है। क्वेश्चन में लिखा हुआ है दो बर्तनों में पानी और शराब का जो रेशियो है वो है दो रेशियो तीन और चार रेशियो पांच। दो रेशियो तीन और चार रेशियो पांच। कैसे करेंगे आप? या तो दोस्तों यहां से पानी को पकड़ लीजिए या शराब को, दोनों में से किसी एक को लेकर के आप पूरे क्वेश्चन को निकाल सकते हो। कैसे, चलो बात कर लेते हैं पानी की। पानी कितना है? दो, पहले वाले में दो, दो यूनिट पानी की है। टोटल कितना है आप कहेंगे, टोटल आपके पास होगा दो अनुपात तीन, यानी कि दूसरा है टोटल मिलाकर के पांच। दो अनुपात तीन का मतलब यही होता है। इसका मतलब दो इसमें पानी रहा होगा और तीन क्या रहा होगा इसके अंदर, शराब रही होगी, और दोनों कुल मिलाकर के पांच रहे होंगे, पांच रहे होंगे। दूसरे वाले मिश्रण की बात करें तो दूसरे वाले मिश्रण के अंदर चार अनुपात पांच, यानी कि चार रहा होगा इसके अंदर पानी और टोटल रहा होगा ये नौ। इतनी बात आपके समझ में आ जानी चाहिए। ओवरऑल जो मेरे को mixture तैयार करके देना है उसमें अनुपात रहना चाहिए भैया आपके पास पांच अनुपात सात पानी का, पांच पानी और टोटल मिलाकर के पांच और सात बारह। आपको क्या करना है, इसको एक ये फ्रैक्शन में आपको दिख रहा है, भिन्न दिख रही है, आप चाहते हो ये एक पूर्ण नंबर बन जाए, तो उसके लिए क्या करें, इन तीनों का एलसीएम ले लीजिए। जो नीचे आपको दिख रही है ना संख्या पांच, बारह और नौ, इन तीनों का एलसीएम ले लीजिए। इन तीनों का एलसीएम क्या आएगा आपके पास, अगर एकदम से एलसीएम नहीं आ रहा है तो आप इनकी मल्टीप्लाई कर लीजिए। कैसे करेंगे देखिए, पांच की गुणा बारह में करेंगे, बारह पंजे साठ, और साठ की गुणा नौ में कर लीजिए, नौ छिंग चौवन, यानी पांच सौ चालीस।
यहां भी 540 से गुना कर दीजिए, यहां भी 540 से गुना कर दीजिए और साथ साथ यहां भी 540 से गुणा कर दीजिए। इससे क्या फायदा होगा, इससे ये आपका कैंसिल हो जाएगा। देखिए कितनी बार कैंसिल होगा, आप कहेंगे अगर इसको कैंसिल करते हैं तो कितनी बार कैंसिल होगा। देखिए पांच से कैंसिल हो जाएगा, पांच एकम पांच, पांच अट्ठे चालीस। पांच से इसको नौ से कैंसिल करेंगे तो नौ छिंग चौवन यानी साठ, और इसको बारह से कैंसिल करेंगे तो देखिए बारह चौक अड़तालीस, चार बार अड़तालीस, छह बचेंगे, बारह पंजे साठ यानी पैंतालीस बार। अब मैं इसको और छोटा कर सकता हूं, ये जो आपको दिख रहा है इसको और छोटा कर सकते हैं रेशियो को आप, ताकि आपकी कैलकुलेशन उतनी ही ईजी रहे। तो ऐसा करते हैं, इसको मैं तीन से कैंसिल करता हूं। देखिए तीन से कैंसिल करेंगे तो तीन ही कम तीन और एक बचेगा तीन पंजे पंद्रह। तीन से इसको भी कैंसिल करते हैं, तीन ही कम तीन, तीन दूनी छह यानी बीस, और तीन से इसको भी कैंसिल कर सकते हैं, तीन तिया नौ, एक बचेगा तीन छिंग अट्ठारह। यानी अपने पास नया रेशियो बनकर के क्या आएगा, मैं दोबारा से लिख सकता हूं। देखिए ये हो जाएगा बत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, सेवेंटी टू। बात कर रहे हैं पानी के रेशियो की। दूसरी तरफ देख लीजिए चालीस दूनी अस्सी, ये मेरे पास हो जाएगा एट्टी। और जब इधर की बात करें पंद्रह पंजे पिचहत्तर, सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव। अब आप दोस्तों क्या करेंगे, आप देख रहे हो ये जो सेवेंटी फाइव है वो बहत्तर से कितना ज्यादा है, तो आप कहोगे तीन ज्यादा है। जबकि ये जो एट्टी है वो पिचहत्तर से कितना ज्यादा है, आप कहोगे पांच ज्यादा है। यानी आपके पास जो नया रेशियो बनकर के आया वो रेशियो रहना चाहिए फाइव रेशियो थ्री। इसका साफ साफ अर्थ यह निकलता है, अगर दोनों प्रकार के मिश्रणों को, दोनों प्रकार के सॉल्यूशनों को अगर मैं पांच अनुपात तीन के अनुपात में मिला देता हूं तो मेरे पास जो नया mixture तैयार होगा बनकर के उसका रेशियो पांच रेशियो सेवन रहने वाला है। तो बहुत ही शानदार, बहुत ही जानदार ये क्वेश्चन था। आगे बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही शानदार से टॉपिक के बारे में। तो चलिए फिलहाल के लिए इतना काफी है, आप लोग तैयारी में लगे रहिए। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।